भारतीय क्रिकेटर mohammed shami मैदान पर वापसी के लिए कमर कस रहे हैं। शमी अक्सर सोशल मीडिया पर फिटनेस वीडियो शेयर करते रहते हैं। दूसरी ओर स्टार क्रिकेटर की पत्नी हसीन जहां एक बार फिर अपने बयान को लेकर सुर्खियों में है। नमस्कार, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके हैं वनइंडिया हिंदी। दरअसल mohammed shami ने हाल ही में अपनी बेटी आयरा से लंबे समय के बाद मुलाकात की। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में पिता बेटी की जोड़ी को एक साथ शॉपिंग करते देखा जा सकता है। इस मुलाकात के बाद शमी ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट में लिखा, जब मैंने उसे लंबे समय के बाद फिर से देखा तो समय थम गया। बेबो, मैं तुमसे शब्दों से ज्यादा प्यार करता हूं। हालांकि शमी की अलग हो चुकी पत्नी हसीन जहां इस मुलाकात से खुश नहीं थी और उन्होंने कुछ गंभीर आरोप लगा दिए। हसीन जहां ने आनंद बाजार डॉट कॉम से बातचीत में कहा कि सिर्फ दिखावा है ये, मेरी बेटी का पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है, नए पासपोर्ट के लिए शमी के हस्ताक्षर की जरूरत है, इसीलिए वो अपने पिता से मिलने गई थी, लेकिन शमी ने हस्ताक्षर नहीं किए। वो अपनी बेटी के साथ शॉपिंग मॉल गए थे। जिस कंपनी के लिए शमी विज्ञापन करते हैं वो उसे वहां ले गए। मेरी बेटी ने उस दुकान से जूते और कपड़े खरीदे। उन्होंने आरोप लगाया कि शमी को वहां से कुछ भी खरीदने पर पैसे नहीं देने पड़ते, इसीलिए उसे वहां ले गए। मेरी बेटी को गिटार और कैमरा चाहिए था, उन्होंने उसे वो सामान नहीं दिलाया। रिपोर्ट के अनुसार हसीन जहां ने कहा कि शमी कभी भी बेटी के बारे में नहीं पूछते हैं। शमी सिर्फ अपने आप में व्यस्त रहते हैं। वो एक महीने पहले ही उनसे मिले थे, लेकिन तब उन्होंने कुछ भी पोस्ट नहीं किया। मुझे लगता है कि अब पोस्ट करने के लिए कुछ था भी नहीं, इसीलिए उन्होंने ये वीडियो अपलोड कर दिया है। दरअसल शमी को हमेशा एक प्रतिभाशाली तेज गेंदबाज के रूप में देखा जाता है, लेकिन व्यक्तिगत स्तर पर उन्हें कई समस्याओं से निपटना पड़ा। शमी से अलग हो चुकी पत्नी हसीन जहां ने रिश्ते खराब होने के बाद उन पर कई गंभीर आरोप लगा दिए थे। उनकी पत्नी ने तेज गेंदबाज पर मैच फिक्सिंग करने का भी आरोप लगाया था। हालांकि बीसीसीआई की जांच में ये पूरी तरह से खारिज हो गया कि शमी इसमें शामिल थे। उस दौर में शमी काफ़ी कुछ चीज़ों से गुजरे थे। हालांकि वो फैसला भी लेने वाले थे अपने जीवन को ख़त्म करने पर, लेकिन उनके दोस्त ने रोका था। तो इन सब चीज़ों के बावजूद अब शमी पर एक और आरोप लगा है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहें वनइंडिया हिंदी।